पृष्ठ संख्या 114।
Bharat Mata.
अक्सर जब मैं एक जलसे से दूसरे जलसे में जाता होता और इस तरह चक्कर काटता रहता होता था, तो इन जलसों में मैं अपने सुनने वालों से अपने इस हिंदुस्तान या भारत की चर्चा करता। भारत एक संस्कृत शब्द है और इस जाति के परंपरागत संस्थापक के नाम से निकला हुआ है। मैं शहरों में ऐसा बहुत कम करता, क्योंकि वहां के सुनने वाले कुछ ज्यादा सयाने थे और उन्हें दूसरे ही किस्म की गिजा की जरूरत थी। लेकिन किसानों से जिनका नजरिया महदूद था, मैं इस बड़े देश की चर्चा करता, जिसकी आजादी के लिए हम लोग कोशिश कर रहे थे, और बताता कि किस तरह देश का एक हिस्सा दूसरे से जुदा होते हुए भी हिंदुस्तान एक था। मैं उन मसलों का जिक्र करता जो उत्तर से दक्षिण तक और पूरब से पश्चिम तक किसानों के लिए यकसां थे, और स्वराज्य का भी जिक्र करता जो थोड़े लोगों के लिए नहीं बल्कि सभी के फायदे के लिए हो सकता था। मैं उत्तर पश्चिम में खैबर के दर्रे से लेकर धुर दक्षिण में कन्याकुमारी तक की अपनी यात्रा का हाल बताता और यह कहता कि सभी जगह किसान मुझसे एक से सवाल करते, क्योंकि उनकी तकलीफें एक सी थीं, यानी गरीबों, कर्जदारों, पूंजीपतियों के शिकंजे, जमींदार, महाजन, कड़े लगान और सूद, पुलिस के जुल्म, ये सभी बातें गुंथी हुई थी उस ढड्ढे के साथ जिसे एक विदेशी सरकार ने हम पर लाद रखा था और इनसे छुटकारा भी सभी को हासिल करना था। मैंने इस बात की कोशिश की कि लोग सारे हिंदुस्तान के बारे में सोचें और कुछ हद तक इस बड़ी दुनिया के बारे में भी जिसके हम एक जुज़ हैं। मैं अपनी बातचीत में चीन, स्पेन, अबीसीनिया, मध्य यूरोप, मिस्र और पश्चिमी एशिया में होने वाले कश्मकशों का जिक्र भी ले आता। पृष्ठ संख्या 115। मैं उन्हें सोवियत यूनियन में होने वाली अचरज भरी तब्दीलियों का हाल भी बताता और कहता कि अमेरिका ने कैसी तरक्की की है। यह काम आसान न था, लेकिन जैसा मैंने समझ रखा था वैसा मुश्किल भी न था। इसकी वजह यह थी कि हमारे पुराने महाकाव्यों ने और पुराणों की कथा कहानियों ने, जिन्हें वे खूब जानते थे, उन्हें इस देश की कल्पना करा दी थी। और हमेशा कुछ लोग ऐसे मिल जाते थे जिन्होंने हमारे बड़े-बड़े तीर्थों की यात्रा कर रखी थी, जो हिंदुस्तान के चारों कोनों पर हैं।
या हमें पुराने सिपाही मिल जाते जिन्होंने बड़ी जंग में या धावों के सिलसिले में विदेशों में नौकरियाँ की थीं। सन तीस के बाद जो आर्थिक मंदी पैदा हुई थी, उसकी वजह से दूसरे मुल्कों के बारे में मेरे हवाले उनकी समझ में आ जाते थे। कभी ऐसा भी होता कि जब मैं किसी जलसे में पहुँचता तो मेरा स्वागत Bharat Mata की जय इस नारे से ज़ोर के साथ किया जाता। मैं लोगों से अचानक पूछ बैठता कि इस नारे से उनका क्या मतलब है? यह Bharat Mata कौन है जिसकी वे जय चाहते हैं? मेरे सवाल से उन्हें कुतूहल और ताज्जुब होता और कुछ जवाब न बन पड़ने पर वे एक दूसरे की तरफ़ या मेरी तरफ़ देखने लग जाते। मैं सवाल करता ही रहता। आखिर एक हट्टे कट्टे जाट ने, जो अनगिनत पीढ़ियों से किसानी करता आया था, जवाब दिया कि Bharat Mata से उनका मतलब धरती से है। कौन सी धरती? खास उनके गाँव की धरती या ज़िले की या सूबे की या सारे हिंदुस्तान की धरती से उनका मतलब है। इस तरह सवाल जवाब चलते रहते, यहाँ तक कि वे ऊब कर मुझसे कहने लगते कि मैं ही बताऊँ। मैं इसकी कोशिश करता और बताता कि हिंदुस्तान वह सब कुछ है जिसे उन्होंने समझ रखा है, लेकिन वह इससे भी बहुत ज़्यादा है। हिंदुस्तान के नदी और पहाड़, जंगल और खेत जो हमें अन्न देते हैं, ये सभी हमें अज़ीज़ हैं। लेकिन आखिरकार जिनकी गिनती है, वे हैं हिंदुस्तान के लोग, उनके और मेरे जैसे लोग जो इस सारे देश में फैले हुए हैं। Bharat Mata दरअसल यही करोड़ों लोग हैं और Bharat Mata की जय से मतलब हुआ इन लोगों की जय का। पृष्ठ संख्या 116 मैं उनसे कहता कि तुम इस Bharat Mata के अंश हो। एक तरह से तुम ही Bharat Mata हो। और जैसे जैसे ये विचार उनके मन में बैठते, उनकी आँखों में चमक आ जाती। इस तरह मानो उन्होंने कोई बड़ी खोज कर ली हो। अभ्यास, पाठ के साथ।
एक, भारत की चर्चा नेहरू जी कब और किससे करते थे?
दो, नेहरू जी भारत के सभी किसानों से कौन सा प्रश्न बार बार करते थे?
तीन, दुनिया के बारे में किसानों को बताना नेहरू जी के लिए क्यों आसान था?
चार, किसान सामान्यतः Bharat Mata का क्या अर्थ लेते थे?
पाँच, Bharat Mata के प्रति नेहरू जी की क्या अवधारणा थी?
छह, आज़ादी से पूर्व किसानों को किन समस्याओं का सामना करना पड़ता था?
पाठ के आसपास।
एक, आज़ादी से पहले भारत निर्माण को लेकर नेहरू के क्या सपने थे?
क्या आज़ादी के बाद वे साकार हुए? चर्चा कीजिए।
दो, भारत के विकास को लेकर आप क्या सपने देखते हैं?
तीन, आपकी दृष्टि में Bharat Mata और हिंदुस्तान की क्या संकल्पना है? बताइए।
चार, वर्तमान समय में किसानों की स्थिति किस सीमा तक बदली है? चर्चा कर लिखिए।
पाँच, आज़ादी से पूर्व अनेक नारे प्रचलित थे। किन्हीं दस नारों का संकलन करें और संदर्भ भी लिखें।
भाषा की बात। एक, नीचे दिए गए वाक्यों का पाठ के संदर्भ में अर्थ लिखिए।
दक्षिण,
पश्चिम,
यकसा,
एक जुज।
ढड्ढे,
नीचे दिए गए संज्ञा शब्दों के विशेषण रूप लिखिए।
आज़ादी, हिंदुस्तान, सरकार,
चमक, विदेश, यात्रा,
पुराण,
भारत,
पृष्ठ संख्या 117 सयाने,
शब्द छवि, समझदार,
गिजा,
खुराक, भोजन या खाद्य, दृष्टिकोण,
नज़रिया, महदूद, मसला, यकसा, ढड्ढे, तब्दीलियों,
सीमित, मुद्दा, एक समान, बोझ, परिवर्तनों, खंड या भाग,
जुज, कश्मकश,
उहापोह या पसोपेश, संदर्भ, उत्सुकता, आश्चर्य,
हवाले, कुतूहल, ताज्जुब, हट्टे कट्टे,
हृष्टपुष्ट, स्वस्थ, मज़बूत कदकाठी वाला,
अज़ीज़, दरअसल, जलसा, धावा।
प्रिय, वास्तव में, समारोह, आक्रमण।